नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, आप सभी को पता है कि इस चैनल के माध्यम से आपको समय समय पर हर प्रकार की जानकारी हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों, एक और बड़ी जानकारी हम कह सकते हैं आपसे जुड़ी हुई जानकारी है और लाखों की संख्या में अब भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने फीस जमा नहीं कराई है, तो पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में, तो वीडियो के साथ आप सभी बने रहें। CET के लिए ग्यारह पॉइंट चौदह लाख ने जमा कराई फीस। दोस्तों, यहाँ पर 10 जुलाई को जो पूरा है यानी कि एक प्रकार से जो पोर्टल को बंद कर दिया गया था और इसमें से 11 है यानी कि लगभग 11 जो सवा लाख स्टूडेंट उन्होंने फीस सबमिट करा दिया, उनका फॉर्म हर तरीके से कंप्लीट हो गया। लेकिन आप सभी को पता है कि इसमें बारह पॉइंट पिछहत्तर यानी पौने तेरह लाख स्टूडेंट है लगभग जिन्होंने आवेदन किया है और अभी तक इन्होंने ही फीस जमा कराई है। और यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि अभी लगभग डेढ़ लाख ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने फीस सबमिट नहीं कराई है, तो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। अगर आपने अभी तक अपनी फीस सबमिट नहीं कराई तो ये काम ज़रूर कर लें, क्योंकि केवल दो दिन का ही समय बाकी है, केवल दो दिन का ही समय बाकी है, आज और कल। उसके बाद ये पोर्टल पूर्ण रूप से बंद हो जाएगा और चेयरमैन साहब ने ये सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, फिर से किसी को कोई मौका नहीं मिलेगा, भर्ती री-एड नहीं होगी एक प्रकार से, यानी कि सीटी के आवेदन नहीं भरे जाएंगे। डाटा पंद्रह तारीख को यानी कि किसके पास, एनटीए के पास भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपके एग्जाम सेंटर बनेंगे, एग्जाम होगा। तो दो दिन का समय है, अगर आपका कोई भी दिक्कत है फीस से संबंधित मतलब संबंधित तो जल्दी से जमा करें, बाद में आपको मौका नहीं दिया जाएगा भाई, ठीक है। जबकि यहाँ पर एक और जानकारी दी गई है, दस लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ सोलह उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने जन जिन्होंने मतलब कि जो हरियाणा के हैं, बाकी बाईस हज़ार चार सौ सैंतालीस अन्य राज्यों से हैं भाई, ठीक है ना। और यहाँ पर और भी जानकारी दी गई है, यहाँ पर जो ग्रुप डी के लिए केवल ग्रुप डी के लिए केवल चौदह हज़ार आठ सौ बीस युवाओं ने ही पंजीकरण कराया है, बाकी दोनों के लिए इतने हैं भाई, ठीक है। तो आपसे जुड़ी हुई जानकारी थी, शेयर कर दी। और दोस्तों, अगर आपको रियल में वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर करें और आपका यानी कि दो दिन बाद सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।